हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सारे भाई बहनों को प्रणाम, नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है हितेश मिश्रा और आप देख रहे हैं railway exams Khan global studies. आवाज वगैरह प्रॉपर आ रही है, सब कुछ ओके है, एक बार बता दीजिए, उसके बाद सेशन करते हैं शुरू। काफी तरीके से हम लोग क्लास को लेके चलने वाले हैं। एक मिनट शायद लेट हो गए कि नहीं हुए हैं, टाइम से हैं लगभग, तो आप लोगों का प्यार बना रहे। और एक अनाउंसमेंट भी बहुत जल्द करने वाले हैं railway एग्जाम्स के बच्चों के लिए, तो तरीके से हमारे साथ जुड़े रहें। बाकी जो जिम्मेवारी है, है ना, वो हम पे रहने दें। अच्छे से क्लास करवाने से लेके जो भी आप कहोगे वो सब हो जाएगा, तो टेंशन लेना नहीं है, टेंशन लेना नहीं है। शुरू करें, एक बार बता दें। चलिए, तो यहां पर अगर हम देखें, कोटेशन है कि अगर सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना सीखो। सही बात है, हम लोगों को लगता है कि हम लोगों को चमकना है, बड़ा आदमी बनना है, कार खरीदना है, घर खरीदना है, पैसा कमाना है, सरकारी नौकरी लेना है, सारी सुख सुविधाओं को अपने जीवन में लाना है, तो उसके लिए मेहनत तो करना पड़ेगा, है ना। हम लोगों को अगर चमकना है तो रगड़ना भी पड़ेगा, जलना भी पड़ेगा। जलने का अर्थ है कि अपने आप को मेहनत में तपाना पड़ेगा, है कि नहीं? तो उम्मीद करते हैं कि हम लोग उसमें तो पीछे बिल्कुल भी नहीं है। चलिए, तो सेशन को शुरू करते हैं और कल का जो होमवर्क दिए हैं वो भी करेंगे, लेकिन पहला सेशन का शुरुआत इस प्रश्न के साथ। ये पहला ऑप्शन है, ये दूसरा ऑप्शन है, ये तीसरा ऑप्शन है और ये चौथा ऑप्शन है। आइए इसका आंसर बतलाएं जरा क्या होगा, और एक अनाउंसमेंट बहुत जल्द करेंगे, उस पर बात करेंगे। चलिए, इसका जो आंसर है गुरु, जरा एक बार बतला दें क्या होगा। गुड आफ्टरनून सभी को, सारे भाई बहनों को गुड आफ्टरनून। ठीक है, तो कूप बच्चे कह रहे हैं पिंजड़े, है ना, हैन जो है वो कह रहे हैं आप पिंजरा। तो आपका जो राइट आंसर है वो बी के साथ चला जाएगा, बी फॉर बॉम्बे के साथ चला जाएगा। नहीं, आगे बढ़े, जैसे ही आप कहोगे यस सर मजा आ जाएगा। ठीक है, और आगे आइए। अगला जो प्रश्न है वो ये रहा। इस प्रश्न का उत्तर आप अपने शब्दों में दें, क्या होगा जरा सा बतलाएं। ये जो प्रश्न है आपके सामने, किचन के ग्रेनाइट का रंग क्या है? ग्रेनाइट का रंग दीवार का रंग है, ग्रेनाइट का रंग बहुत चमकीला है। आप आंसर बतलाएं। प्रणाम प्रणाम सारे भाई बहनों को प्रणाम, क्या हाल बा, बतलाएं जरा आंसर क्या होगा।
चलिए अगर हम इसको देखें, इस प्रश्न को अगर हम समझना चाहें तो क्या है, हमको एक बात बताओ, मान लो कि तुम जिस कमरे में बैठे हुए हो या जहां पर भी हो, वहां तुमको यह बोला जा रहा है कि ग्रेनाइट का रंग क्या है, मतलब या मान लो पूछ लिया दीवार का रंग क्या है, अब तुमको बोल रहा है कि दीवार का रंग जो है वो इस रंग का है, मतलब एक कनेक्शन दे दिया, तो वहां से हम कैसे निकाल पाएंगे भाई? बोल रहा है ग्रेनाइट का रंग दीवार का रंग है। अच्छा, यहां पर ग्रेनाइट का रंग बहुत चमकीला है, हमको लगता है कि इससे आप कुछ नहीं निकाल पाएंगे, नाइदर, इसमें ना तो मुझे एक का और ना ही दो का समर्थन, मतलब हम तो दोनों में से किसी के साथ नहीं जा पाएंगे। क्या बोलते हो? बोथ खाली नहीं लिखिए, बोथ ट्रू है, बोथ मतलब फॉल्स है, ये आपको लिखना है। सभी को प्रणाम, सभी को प्रणाम। और एक इवेंट करने वाले हैं आज इवनिंग तक, या आज अगर नहीं किए तो कल तीन बजे, कल तीन बजे ही मान के चलो, जिसमें आप लोगों के लिए खुशखबरी का अनाउंसमेंट है, ठीक है। तो कल तीन बजे हम लोग उस चीज के लिए मिलेंगे। लीजिए अब अगला प्रश्न देखिए, इसका उत्तर क्या होगा एक बार बता दीजिए क्या है, ध्यान से और आराम से इसका उत्तर बतलाएं। धीरे धीरे तुम लोग स्लो हो गया, पहला दिन बढ़िया सपोर्ट, दूसरा दिन बढ़िया सपोर्ट, तीसरा दिन बढ़िया सपोर्ट, चौथा दिन बढ़िया सपोर्ट, आज और बढ़िया। अच्छा दिख ही नहीं रहेगा, रुको मैं एक मिनट रुको, वेट सॉरी रुको मैं बताता हूं। ये ऐसा है फिगर, नहीं दिख रहा है तो मैं दिखवा रहा हूं ना अभी, टेंशन नहीं लो, नहीं दिख रहा है तो मैं दिखवा रहा हूं। लीजिए अभी बताइए, दिख नहीं रहा है तो अभी दिख रहा है ना, लीजिए ना भाई, अभी दिख रहा है ना। सॉरी सर नहीं सुनी, मैं इंग्लिश क्लास कर रही थी, दोबारा बोलें प्लीज। हमने ये बोला कि कल तीन बजे आप लोगों के लिए बढ़िया अनाउंसमेंट है, लाइव जरूर आइएगा इसी चैनल पर। अब इस प्रश्न को अगर देखें तो मैं बताता हूं आंसर आपका कौन सा होगा, तो आंसर आपका ये वाला होगा। बोलोगे क्यों सर ऐसा? क्योंकि आप बाकी सभी में देखो तो एक आर्क है, सभी में आर्क है, इसमें सिर्फ स्ट्रेट लाइन है, इसी वजह से आपका जो राइट आंसर है वो इसके साथ चला जाएगा। क्या बोलते हो, क्या बोलते हो आप लोग? तुम लोग एकदम सुस्त हो गया जी, कैसे मजा आएगा, कैसे मजा आएगा? दीवार के रंग से पता कर सकते हो तो दीवार का रंग तुमको पता होना चाहिए ना चंदन गुप्ता, दीवार का रंग तुमको पता होना चाहिए ना।
बताओ, अगले में चलें, नेक्स्ट को देख लें, जल्दी बताइए। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर लेके आ रहा हूं, लीजिए। ये जो प्रश्न है इसका आंसर बतलाएं क्या होगा, है ना? टोर्टोइज, क्रैब, फ्रॉग, फिश। आप बताएं जरा इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर अगर कोई गलत किया, कसम से कह रहे हैं कुछ नहीं कहेंगे। चलिए इसका आंसर बतलाइए जरूर। बारिश हो रही है तो अच्छा बात है ना, आनंद लो बारिश का। हुसैन साहब जब आएगा जरूर उसकी अनाउंसमेंट की जाएगी, हम लोग भी इंतजार में हैं आपके लिए। फिश, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। बाहर निकाल नहीं, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी, और फिर से पानी में डालो तो तैर जाएगी। तो मछली, बिल्कुल। Railway का एक खेल देखो, जनरली आदमी क्या करेगा, गलती से ये वाला मार देगा डी समझ के, है ना। जैसे ये मान लो A option, B option, C option, D option, लेकिन डी को दिया कहां है, एक में। तो Railway ये खेला बहुत करती है कि ऑप्शन में सफल कर देती है। तो एग्जाम में सही करते हुए भी आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि सही में भी हम जो कर रहे हैं वह जो है कहां पर ऑप्शन में है, है ना। ये बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। गुड आफ्टरनून वर्षा जी, आगे चलें, अरे अगला देख लें। क्या बात, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, अद्भुत। आइए अगला प्रश्न में चलते हैं और इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं कि क्या होगा, क्योंकि लोग ये जो है बहुत ज्यादा करने लगे हैं आजकल। मेट्रो में हम आते जाते हैं कभी कभी तो देखते हैं पूरा खोल के आदमी देखते रहता है आज किसका ऊपर जा रहा है किसका नीचे जा रहा है। और इसमें जो है एक तरह से सरकारी जुआ ही है, लेकिन जिसको पता है बढ़िया से सब कुछ वो ठीक ठाक कर लेता है। इतना स्लो हो, अच्छा ओके मैच है आज, मैं समझ गया बात को दीवानों, समझ गया, समझ गया कारण क्या है। ठीक है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि देश को समर्थन नहीं करो, लेकिन अपने लिए भी थोड़ा जीना पड़ेगा। पैसा कमाओगे तब ये ना डेटा रिचार्ज करोगे, टीवी अच्छा खरीदोगे, बढ़िया एसी में सोफा पे एकदम फैल के बैठोगे। तो अभी पढ़ लो, मैं समझ रहा हूं क्यों गायब है आदमी, चलिए यहां कह रहा है क्या शेयर बाजार धन बनाने के संसाधन है? हाँ, शेयर बाजारों में धन कई गुना हो जाता है। नहीं, शेयर बाजारों में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। कई बार आप सुने होंगे कि जब भी प्रचार वगैरह में ये बोल देता है कि before investing please read all the important lines. पढ़े कि नहीं पढ़े? पढ़े हैं कि नहीं पढ़े? जल्दी कमेंट करिए, यस या नो। तो आंसर क्या होना चाहिए इसका? कुछ लोग ए को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ लोग बी को सपोर्ट कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कमेंट, दोनों को सपोर्ट कर रहे हैं। हाँ, शेयर बाजारों में धन कई गुना हो जाते हैं। अच्छा, कई गुना हो जाता है। और दूसरा नहीं, शेयर बाजारों में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। तो दूसरा वाला तो मैं सपोर्ट हंड्रेड परसेंट कर दे रहा हूं, पहला वाला में मुझे फिफ्टी फिफ्टी है, इसलिए मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूं। बहुत करेक्ट बच्चे कह रहे हैं, बहुत सारे, बहुत सारे बच्चे बहुत करेक्ट कह रहे हैं। हम्म, बहुत सारे। सर आप किसकी तैयारी कर रहे हैं बताइए प्लीज। सन्नी यादव जी <laughs> बताएंगे कभी कभी अच्छे से बताएंगे हम अपना इतिहास। हाँ बिल्कुल अभिनंदन, यू आर राइट. तो हम लोग सेकेंड को सपोर्ट करेंगे, ठीक है। पहले वाले में चूंकि वो हंड्रेड परसेंट नहीं है आर्गुमेंट, हम इसलिए सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। Yes, money multiplies in stock market, ठीक है। Are stock market sources of wealth creation, तो ये सीधा यस लिख दिया है, तो सीधा हम यस को सपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है ना। चलें, ये विजिबल है क्या? नहीं विजिबल हमको लग रहा होगा, एक बार घुमा दें कि विजिबल है मोबाइल में, दिखाई नहीं रहा है। क्या लिख रहा है? दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, चलो छोड़ो इसको। ये वाला देखो, ये जो प्रश्न है इसका आंसर बदलाओ प्लीज, बार बार एक ही कमेंट नहीं करें, मजाक एक बार ठीक रहता है भाई। सन्नी यादव जी, चलो इस प्रश्न को देखें क्या होगा, क्या लग रहा है इसमें। अगर ये प्रश्न किसी का गलत हुआ तो कसम से कह रहे हैं कि फिर तैयारी जीरो लेवल से शुरू करवाऊंगा। टी, टी फॉर टाटा, बिल्कुल सही है, T for Tata, option number A.
कितने लोग टाटा गए हैं? टाटा जानते हो ना, कौन से राज्य में टाटा है? कमेंट करके सत्तर के सत्तर बच्चे बताएंगे अभी कौन से राज्य में टाटा है और टाटा का नाम क्या है। तो जमशेदपुर, वो तो आप जानते होंगे। चलो बताइए वो कौन से राज्य में? सभी लोग। हाँ, एक आंसर आया हर्षराज का झारखंड, नेहा का भी आया झारखंड। लो देखो एगो ने उड़ीसा पहुंचा दिया। देखो जी के कितना मजबूत है लोग का, इतना फेमस जगह का नाम पूछे तैयो फंस जा रहा है। हैं? कैसे होगा? चलिए, सभी परिश्रमी छात्र, ठीक है, परीक्षा में सफल होते हैं। सभी परिश्रमी छात्र अच्छी तरह से सोते हैं। इंग्लिश में क्या है भाई? All students, studious students pass in exam, all studious students sleep well. ठीक है, वे सभी जो अच्छी तरह से सोते हैं परिश्रमी होते हैं। देखो उल्टा को सीधा कर दिया इसने, सीधा को उल्टा कर दिया। यहां पर क्या बोला गया, सभी जो लेबोरियस छात्र हैं, स्टूडियस स्टूडेंट हैं, वो क्या है, सफल होते हैं, सफल। और सभी परिश्रमी छात्र अच्छे से सोते हैं। ठीक है, सभी परिश्रमी छात्र अच्छे से सोते हैं, स्लीप वेल। तो एक बात अब देखो, वे सभी जो अच्छी तरह सोते हैं, जो सभी अच्छी तरह सोते हैं वह परिश्रमी होते हैं। ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है इतना जो एरिया बाहर है वो कहाँ मतलब परिश्रमी है। पहला वाला का तो खेला खत्म हो गया। दूसरा वाला, वे सभी जो परीक्षा में सफल होते हैं अच्छी तरह सोते हैं, तो ये वाला सफल वाला जो एरिया है वो तो अच्छा से नहीं सो रहा है, तो इसका मतलब इसका भी खेला खत्म। तो ये दोनों का दोनों क्या हो जाएगा, ये दोनों का दोनों क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कोई असुविधा है किसी को? कोई ऐसे भाई बहन जिनको लग रहा हो कि गुरुजी जो आप बताए हमको नहीं बुझाया, हमको दोबारा बताइए, कोई ऐसे हो क्या? कोई ऐसे हो? चलिए अगला प्रश्न में आते हैं। इस प्रश्न का उत्तर जरा बतलाइए क्या होगा। ये जो प्रश्न है मेरे भाई, इसका उत्तर एक बार बतलाएं। विजिबल है ये? आप देखिएगा थोड़ा फोन में। 150 से बताइए, विजिबल है ये? चलेगा, ये चलेगा। और बड़ा करूं क्या थोड़ा सा? ठीक है, अभी बताइए क्या हो जाएगा ये।
ये वाला बताइए क्या लग रहा है? ऑप्शन हाइड नहीं ना है, मैं हट जाता हूं। क्या लग रहा है इसमें? चलिए, कह रहा है choose the correct picture which follows. तो आप एक चीज को गौर करिएगा कि कहानी क्या हुआ है। ये ऐसे ब्लू ब्लू है, ये ऐसे हो गया। उसी प्रकार ये ऐसे है तो ये वाला ऐसे हो जाएगा। इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें है। और ये ऑप्शन सी है किसमें? ए में। एग्जाम में ऑप्शन वन आप मारेंगे। देखिए ऑप्शन सी कह रहा है बच्चा, सी ट्रू है लेकिन ऑप्शन के हिसाब से वन है। सी ट्रू है लेकिन ऑप्शन के हिसाब से वन है, समझ रहे हो? Yes, Muskan Kumari, Ajit Kumar, Indian flag lover, Varsha Saini, Guddu Kumar, वाह क्या बात, क्या बात, क्या बात। मजा आ रहा है ना, मजा आ रहा है ना एकदम क्लास में? कहीं कोई असुविधा नहीं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, कहीं कोई परेशानी नहीं। सभी भाई बहनों का समर्थन चाहिए, एक बार थम्स अप चाहिए या ओके चाहिए या ठीक बात चाहिए या ठीक है सर चाहिए। और जो बंगाल से हो वो लिखो भालो है सर। इस प्रश्न को देखिए जरा, ये जो प्रश्न है मेरे भाई बहन, इसका उत्तर बतलाएं, क्या लग रहा है? क्या लग रहा है? भालो लिखा है कुछ लोग, बहुत बढ़िया। हाँ, तब देखो सब जगह से अपने साथ बच्चे हैं, सब जगह से जो भी भारत के बच्चे हिंदी समझ पा रहे हैं हमारा लैंग्वेज, वो देख रहे हैं। देखो बैकग्राउंड का कलर सर डार्क से हटा दीजिए। चलिए इस प्रश्न को अगर देखें क्या हुआ, क्या खेला है समझते हैं, गौर कीजिएगा। M I Z Z L Y, break कर दो, ठीक है। इसको लिख रहा है Z I M Y L Z. तो अगर हम इसको देखें इस प्रश्न को, तो ये क्रॉस में ऐसे हो गया, ये क्रॉस में ऐसे हो गया, है ना। अब अगर हम बात करें इसको, ये जो लिखा हुआ है B U Z Z W O R D, तो इसको अगर हम देखें क्या हो जाएगा, ये ऐसे है Z, तो चूंकि ये क्रॉस में आ रहा है तो दोनों Z को फिर इधर ही कर लेंगे और DR को भी इधर ही कर लेंगे, ठीक है। ये दोनों Z को इधर कर लो और फिर BU को इधर कर लो। Z Z BU कहीं है क्या? नहीं, Z Z U B हो जाएगा, sorry not BU, Z Z U B ऐसे हो जाएगा। कोई परेशानी है, कोई तकलीफ है तो बताएं। मतलब ये वाला B यहां आ चुका है और ये वाला U यहां आ चुका है, ऐसे। उसी प्रकार से ये D आ जाएगा यहां और ये जो स्टार्टिंग वाला W है वो यहां। तो Z Z U B ये इसमें नहीं है, ये इसमें नहीं है, ये इसमें नहीं है, एक ही में है। तो आगे फिर चेक करने का कोई मतलब ही नहीं है। ए आपका राइट आंसर है। मधेपुरा से कौन कौन हो? पूरे भारत वाले, चक दे इंडिया देखा आप लोगों ने? शाहरुख खान पूछता है उसमें कहां से हो? झारखंड, आउट। कहां से हो? हरियाणा, आउट। जब ऐसे ऐसे पूछते रहता है, लास्ट में एक लड़की आती है, कहां से हो? इंडिया, इन। तो सबसे पहले हम लोग क्या हैं? इंडियन है, है कि नहीं? तो यूनाइट तभी हो पाएंगे। जैसे देखिए ऐसे समझिए, जब आप मान लीजिए अपने गांव के बाजार में गए हैं तो आप वहां बताते हैं हम फलना गांव से हैं, है कि नहीं? फिर जब आप कहीं और अपने जिला में जाते हैं तो बोलते हैं जिला में हम इस छोटा सा सिटी या इस जगह से हैं। जब अपने राजधानी में जाते हैं तो बताते हैं हम यहां से हैं, है कि नहीं? फिर और जब पूरे देश के राजधानी में आते हैं तो फिर हम बताते हैं यहां से हैं। और जब आप भारत से बाहर चले जाते हैं तो आप बताते हैं इंडिया से हैं, भारत से हैं। नहीं, इस तरह से धीरे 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 आगे बढ़ते जा रहे हैं, है कि नहीं? पीडीएफ यहां पर मिल जाएगा, यहां पर भी पिन होता है और साथ में जो अपना रेलवे एग्जाम्स का टेलीग्राम है वहां पर भी पिन होता है, दोनों जगह पर मिल जाएगा, है ना। सुनो गौर से दुनिया वालों, बुरी नजर ना हम पे डालो, चाहे जितना दो जोर लगा लो। चलिए इस प्रश्न को जरा आप अपने शब्दों में बताएं क्या खेला है। ये बोला जा रहा है दर्पण प्रतिबिंब, दर्पण प्रतिबिंब पूछा गया, तो बताएं एक बार क्या होगा। हमको लगता है कि दर्पण ऐसे रखा गया, ठीक है, हमको यही लग रहा है। हम्म, नहीं ऐसे नहीं रखा गया, ऐसे रखा गया, ठीक है।
बफरिंग हो रही है, एक मिनट, ठीक हो गया। चलो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा फिर, एस सेम टू सेम रहेगा नहीं, अगर पलटेगा तो ई नजदीक इधर आएगा, वो इसमें हुआ नहीं है ना, एल भी सेम टू सेम रहेगा नहीं, तो यही आंसर हो जाएगा फिर, नहीं हो जाएगा तो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। डी जो है ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़े विदाउट एनी डिले, कोई असुविधा नहीं, ठीक। आइए इस प्रश्न को देखिए और सबका आंसर चाहिए इसमें, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं हो जिसका आंसर नहीं होगा, सबका आंसर चाहिए, सबका आंसर आई मतलब इसमें लेके आइए। क्या लग रहा है जरा सा बतलाइए। चलिए इस प्रश्न को अगर देखें, हम लोग पहले ही दिन सीखे थे इजोटी, यह है पांच, यह है दस, यह है पंद्रह, यह है बीस, यह है पच्चीस, है ना। तो इजोटी आपका जो आंसर है वो किसके साथ चला गया, वाई के साथ। वाई आपका राइट आंसर है। कोई असुविधा है इसमें, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ? बहुत सुंदर, वाह, क्या बात, क्या बात, क्या बात। इस प्रश्न को थोड़ा आराम से बनाओ क्योंकि हमको इसके आंसर पर शक है, इसी वजह से आराम से बनाओ। आप लोग अच्छे से देखिए इसका, है ना। और मैं बार बार एक ही बात बोलता हूं कि रहेगा नहीं reasoning में कोई भी खतरा, आप सभी के साथ हूं मैं हितेश मिश्रा, ठीक है। ठोको ताली। चलिए इस प्रश्न को देखिए, मैं समझाता हूं। ए कह रहे हैं बच्चे, जैसे छह जो है वो तीन से विभाजित है, ठीक, ये वाला, ये डबल एट, फिर ये वाला डबल एट, ये डबल छह और ये डबल एट।
इस हिसाब से अगर देखें तो पांच हो जाएगा। सात बच्चे कह रहे हैं, सात कैसे निकाल लिया जी? सात कैसे निकाल लिया? सात कैसे निकाल लिया? क्वेश्चन समझो। नीचे दी गई श्रृंखला में कितने अंक अपने दाहिनी ओर के अंक से पूरी तरह विभाज्य है? ट्रिपल सिक्स, कहाँ ट्रिपल सिक्स है? ट्रिपल सिक्स तो नहीं है, डबल सिक्स है। नहीं समझे? फिर से समझो। जैसे छह को तीन विभाजित कर सकता है ना जी, तीन दूना छह, आठ को आठ विभाजित कर सकता है ना, आठ एकम आठ। लेकिन तुम जो ये वाला कह रहे हो छह और तीन, ये छह तीन वो तो लिया ही है सर, कौन सा और इसके अलावा है? इसके अलावा तो कोई बचा ही नहीं। छब्बीस भी है सर, छब्बीस को कैसे, छब्बीस में छह से दो को डिवाइड करोगे कैसे होगा? और ये टेलीग्राम जो है देखिए उसका लिंक है जहां से पीडीएफ आपको मिलेगा, तो उस पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पर जा सकते हैं। जब भी क्लास खत्म होता है उसके बाद पीडीएफ आपको मिल जाता है वहां पर, है ना, ठीक है, लिंक आपको दे दिया गया। ये कैलेंडर का जो तकलीफ है, वैसे मैं इस प्रश्न को बताऊंगा अभी, लेकिन कैलेंडर का जो तकलीफ है इसका मैं बड़ा मैराथन क्लास लेके आ रहा हूं। कब, उसका भी अनाउंसमेंट करूंगा कल तीन बजे। कल तीन बजे उसका भी अनाउंसमेंट करने वाला हूं, ठीक है, कल तीन बजे उसका भी अनाउंसमेंट करने वाला हूं कि कैलेंडर का मैराथन ला रहे हैं, जिसके बाद कोई भी कैलेंडर का प्रश्न आपसे नहीं छूटेगा, वादा है मेरा। फिलहाल आप इसका आंसर बतलाएं, फिलहाल आप इसका आंसर बतलाएं क्या होगा। सैटरडे है, मंडे है, संडे है, ट्यूसडे। मैराथन का मतलब होता यह है कि लंबी क्लास होगी, तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे ऐसी क्लास होगी, ठीक है। अभिनंदन का आंसर आ चुका है। कैलेंडर नहीं आता है तो मैं बता रहा हूं, अभी फिलहाल ट्रिक से बता रहा हूं, वो ट्रिक का पूरा डिटेल कल तीन बजे वाले क्लास में बताऊंगा। देखो इसका होता है date plus month plus year plus leap year, और इसको हम लोग डिवाइड करते हैं किससे, सात से। सात से ही क्यों डिवाइड करते हैं? क्योंकि वीक में सात दिन होता है। यहां पर डेट अपना कितना है, पंद्रह। मार्च का कोड होता है थ्री, ईयर का लास्ट, अच्छा ईयर जब भी दो हजार या उससे ज्यादा हो तो उन्नीस सौ घटा लेना है, एक सौ बीस। इसमें नंबर ऑफ लीप ईयर कितने हो जाएंगे, तो तीस।
ठीक है, और इसको डिवाइड किससे करना है, सात से। ये थोड़ा सा अभी हो सकता है आपको नहीं समझ में आए, लेकिन मेरा वादा है कि अगला सट अगला जो फ्राइडे आ रहा है, अगला अगला जो फ्राइडे आ रहा है, थैंक यू वर्षा, अगला जो फ्राइडे आ रहा है तब तक आपका कैलेंडर धुआं धुआं हो जाएगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए इसको सीखिए जो मैं सिखला रहा हूं। तो डेट लिख दिया पंद्रह, मंथ का कोड थ्री, ठीक है, ईयर जब भी 2000 या उससे ज्यादा हो तो 1900 घटा लेते हैं तो 120, लीप ईयर निकालने के लिए चार से डिवाइड कर देते हैं। तो यहां पर अगर देखें पंद्रह तीन अठारह और ये तीस, अड़तालीस और एक सौ बीस, एक सौ अड़सठ हो गया। अगर सात से डिवाइड करते हैं तो सात दूना चौदह और फिर सात चौके अट्ठाईस, ये तो जीरो आ जा रहा है, कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया हमने। अंठावन, पंद्रह तीन अठारह और तीस, पंद्रह तीन अठारह और तीस, अड़तालीस और बीस, अड़सठ, सौ से डिवाइड किया तो सात दूना चौदह, सात चौके अट्ठाईस, ये तो जीरो आ जा रहा है, ये तो जीरो आ जा रहा है। तो जीरो का मतलब क्या होता है, संडे होता है। जीरो का मतलब क्या होता है, संडे। थोड़ा सा मैं ही कंफ्यूज हो गया था, कोई बात नहीं। तो जीरो का मतलब क्या होता है, संडे होता है, ठीक है। जो मैं रूल से चलता हूं उस रूल से संडे होता है। जो ट्रिक मैं सिखलाऊंगा, जो कोड मैं यूज करता हूं उसके थ्रू, रटा रटाया कॉन्सेप्ट नहीं। आपको हम ट्रेडिशनल मेथड से भी सिखलाएंगे, आपको हम रूल से भी सिखलाएंगे। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि date plus month plus year plus leap year divide किया सात से और एक सौ अड़सठ बटा सात आया, जीरो रिमाइंडर बचा, जीरो का मतलब संडे होता है। हम जो कोड लेके चलते हैं उस हिसाब से, दैट इज वाई ये है। इसका मैराथन क्लास मैं लेके आ रहा हूं, कब, ये कल तीन बजे बताऊंगा, ठीक है। चलो, ये विजिबल नहीं होगा मेरे हिसाब से, पर फिर भी कोशिश करता हूं कि इसको डार्क कर दूं थोड़ा। चलिए बताइए आंसर। पेपर कटिंग फोल्डिंग का है ये, पेपर कटिंग फोल्डिंग का ये प्रश्न है। आएगा आएगा वर्षा, सब आएगा। हाँ सब कल अनाउंसमेंट होने वाला है। कल इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट तीन बजे करेंगे, उसमें कई सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके पास आएगी, ठीक है ना, कई सारी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होगी।
तो इसका आंसर डी ही बन रहा है। डी क्यों बन रहा है, देखो गौर करो, डी क्यों बन रहा है, क्योंकि जब इसको इधर मोड़ेंगे ना, जब इसको इधर मोड़ेंगे तो ये वाला इसको जाकर ऐसे लिंक कर देगा, ये वाला इसको लिंक कर देगा, तो ये दोनों हो जाएगा। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो अपना जो आंसर है वो किसके साथ चला जाएगा, वो किसके साथ चला जाएगा, डी के साथ। डी फॉर डॉक्टर आपका राइट आंसर हो जाएगा। मजा आ रहा है, मजा आ रहा है ना, बढ़िया समझ में आ रहा है? कोई असुविधा, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ अगर है तो बताएं। हम इतना चिल्ला चिल्ला के दहाड़ के पढ़ा रहे हैं और तुम लोग एकदम सुस्त, कैसे काम चलेगा? आगे बढ़े विदाउट एनी डिले। मस्त, चलिए क्या बात है। अगला जो प्रश्न है इसको देखिए, क्या लग रहा है इसका उत्तर? इस प्रश्न का उत्तर बतलाएं, क्या लग रहा है? क्वेश्चन टाइप अच्छा से करवा के लाइए सर। अरे भाई वो पीवाईक्यू है बाबू, पीवाईक्यू में क्वेश्चन हूबहू लेना पड़ता है, बाकी मैं बोल दिया करूंगा टाइपिस्टों को वो कलर करके दे, ठीक है? नाराज नहीं हो भैया, नाराज नहीं हो, पूरा सेवा है आप लोगों के लिए, पूरा सेवा है, टेंशन नहीं लीजिए। क्या बात। चलिए इस प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि परिवाहकों द्वारा हड़ताल के कारण जरूरी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि हुई है। निष्कर्ष है आवश्यक वस्तुओं के परिवहन के लिए सरकार को अपने वाहन खरीदने चाहिए। ऐसी कोई बात नहीं है। हड़ताल को बंद करवाने के लिए सरकार को परिवाहकों के साथ मोलतोल करना चाहिए। हम इसको सपोर्ट करेंगे, सेकेंड वाले को हम सपोर्ट करेंगे, सेकेंड वाले को हम सपोर्ट करेंगे, ठीक है? अरे ठीक है, कोई असुविधा, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ है तो बताओ। चलो आओ अगले प्रश्न में। ये जो प्रश्न है इसका उत्तर बतलाओ बाबू, क्या लग रहा है? ट्रांसपोर्ट का संबंध अगर गुड्स से है तो Bank का संबंध किससे है? पाउंड से, धन से, रुपए से, डॉलर से? बताइए जरा सा, क्या लग रहा है? बहुत बहुत थैंक यू गेमिंग जी। लेकिन बच्चों की संख्या इतनी कम क्यों है? कहाँ गया सब?
गौर कीजिएगा, पाउंड, रूपी और डॉलर नहीं, धन से है, क्योंकि Bank तो हमारे देश में भी है, अन्य जगहों पर भी है ना। ऐसा तो नहीं है कि Bank में हम सिर्फ रुपया ही रखते हैं भाई, कहीं Bank होगा जहां पाउंड चलता होगा वो लोग पाउंड रखता होगा, जहां डॉलर चलता होगा वो लोग डॉलर रखता होगा। तो मेनली करेंसी मतलब मेनली धन से है, मनी जिसको हम लोग इंडिया में कह रहे हैं, तो उससे है कि नहीं? क्लियर है ये बात समझ में आ रही है? कोई असुविधा है इसमें? और आगे आइए, अगले प्रश्न को देख लें एक बार। ये शायद कल हमने होमवर्क दिया था ना, शायद हमको कंफर्म याद नहीं है, बना था आप लोगों से कि नहीं बना था? ये वाला बना था आप लोगों से? बना था? हाँ, मैच देख रहे हैं तो क्या करोगे, देखने दो, देखने दो। अंठावन बच्चे कह रहे हैं। हुआ यहां पर क्या है कि पंद्रह जो है उसको गुना दो और प्लस चौदह और फिर उसमें दो एक्स्ट्रा लिया गया तो हमारे पास फोर्टी सिक्स आ गया। उसी प्रकार से ये सत्रह, ठीक है, तो सत्रह गुना दो और प्लस, ठीक है, सोलह और प्लस दो अगर किया जाए तो ये आ जाएगा सत्रह दूना चौंतीस, सोलह पचास, दो बावन। ये उन्नीस है, उन्नीस गुना दो अड़तीस प्लस अठारह, आठ आठ सोलह, तीन एक चार एक पांच, और प्लस अगर दो इसमें भी लिया जाए तो ये अंठावन हो जाएगा। तो अपना जो राइट आंसर है वो अट्ठावन के साथ चला गया, नहीं गया? मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? अरे मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? क्लियर है नहीं है? जैसे ही आप कहोगे यस सर, आगे बढ़ जाएंगे। बताइए, समझ में आ रही है चीजें? कोई असुविधा, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ अगर हो तो बताइए, नहीं तो आगे बढ़ते हैं फिर। अच्छा, इसमें कितने त्रिभुज हैं बताओ? कितने त्रिभुज हैं? How many triangles are there?
बफरिंग कहाँ हो रही है? झूठो। डेटा रिफ्रेश करो, डेटा रिफ्रेश करो भैया, ठीक है, डेटा रिफ्रेश करो। चलो देख लें इसमें कितना है, सत्रह और अठारह दो प्रकार के आंसर आ रहे हैं, बीस भी आ रहा है, कुछ लोग नन ऑफ दीज भी दिया है। चलो इसको देखते हैं, ध्यान से देखना। मैंने सिखलाया था कि जब कभी ऐसा होता है, ये वन ये टू दोनों मिलाकर तीन हो गया, तो तीन देखो यहां से, तीन यहां से छह हो गया, ठीक है, तीन ये वाला कितने हो गए नौ, फिर तीन इससे बारह, ये एक तेरह, ठीक है, तेरह हो गया, तेरह के बाद ये एक चौदह, ये वाला पंद्रह, ये वाला सोलह, ये वाला सत्रह, ये वाला अठारह, ये बड़ा वाला उन्नीस, तो नाइनटीन पे हम लोग पहुंच पा रहे हैं। बात समझिएगा, समर्थन दीजिएगा अगर आप समझ गए होंगे। दोबारा देखिए, तीन और ये तीन छह, और ये वाला जो छोटू सा है इसमें भी तीन नौ, और ये तीन बारह, बारह के बाद तेरह, ये चौदह, ये वाला ऐसे पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, ये अठारह और ये उन्नीस। Nineteen is the right answer. Clear है ये? बढ़िया समझ में आ गया? कोई असुविधा वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कल तीन बजे वाला क्लास नहीं है, कल तीन बजे धमाका है, और धमाके में तीन चार चीजें एक साथ हैं आप लोगों के लिए। क्या रहेगी नहीं रहेगी, क्या जानकारी है क्या नहीं है, ये सब कुछ आपको हम कल ही बताएंगे, तो आप लोग तैयार रहिएगा। बाकी ये एक छोटू सा हल्का सा होमवर्क है, सारे बच्चे इसका आंसर कमेंट में करिएगा, ठीक है। और अगर क्लास अच्छा लगता हो तो समर्थन रोज चाहिए आप लोगों का, सेम टाइम पे सेम जगह पर तीन बजे हम आपके सामने आते हैं, नए जोश नए एनर्जी नए ताकत के साथ। बढ़िया आप लोग खाना पीना खा के मोबाइल हाथ में लेते हैं, तो सोने से अच्छा है कि बढ़िया कमर सीधा करके पढ़ाई कर लीजिए। और मैं वादा करता हूं कि जिस लेवल पे आया हुआ प्रश्न है वही करवा रहा हूं, लेकिन कल का जो मैं इवेंट तीन बजे करूंगा आपको मजा आ जाएगा, तो आइएगा जरूर, मेरा निमंत्रण स्वीकार कीजिएगा। और बाकी मुझे उम्मीद है कि अच्छा आपके लिए इंफॉर्मेशन रहेगा। और जो जो डिमांड आपका है वो आज रात तक आप कमेंट कर दीजिएगा वीडियो में, या कल दोपहर तक, ताकि उस डिमांड को पूरा करने का प्रयास हम जरूर करें, ठीक है। तो बाकी तो सभी क्लियर है सबको, कोई असुविधा है किसी को? और क्लास छोटी इसलिए है कि अगली क्लास है मतलब और भी शिक्षकों की रहती है ना, तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा छोटा सा क्लास रखें। छोटा क्या मतलब ठीक रहा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो सभी को हमारा जय हिंद। मेहनत जारी रखिए, संघर्ष जारी रखिए।